Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin fashion designer. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ड्रेस सिखाऊंगा जो बहुत ही फ़ायदेमंद है। सर्दियों के दिनों में ख़ास तौर पे इसे आप बहुत अलग अलग तरीके से पहन सकते हो। इसे आप टी शर्ट के साथ पहन सकते हो, कुर्ती के साथ पहन सकते हो, और जो महिलाएं स्कूटी चलाती हैं उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद ये ड्रेस होने वाली है। और सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि इसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे किस प्रकार से बनाना है सारा का सारा ट्यूटोरियल आपको आज की वीडियो में सीखने को मिल ही जाएगा। और फ्रेंड्स साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि अगर आप सिलाई का शौक़ रखते हो, घर बैठ के सिलाई सीखना चाहते हो, तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पे कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। तो दोस्तों अब शुरू करते हैं आज की वीडियो, और सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ आपको आज की वीडियो में जो ड्रेस सीखने को मिलेगी उसका डेमो। तो दोस्तों आप देख सकते हो आपको आज की वीडियो में सीखने को मिलेगी ये वाली ड्रेस। अब दोस्तों इस ड्रेस की खासियत देखिए, इसका जो गला हमने बनाया ना, ये वाला गला देखिए कितना कंफर्टेबल है। इसको इस प्रकार से खोला डोरी को, और आप अपनी सुविधा के अनुसार इस गले को जहाँ पर भी बांधना चाहो उस प्रकार से बांध सकते हो। काफ़ी ये गला बड़ा भी हो जाता है। और दूसरी बात ये है कि इस गले को आप चाहे इधर से पहनो, जैसे ये देखिए डोरी को खींचना है आपको, ठीक है, चाहे इसको गले को आप इधर कर सकते हो। दूसरी बात ये है, ये देखो अगर आप स्कूटी चलाते हो तो ये देखिए इस प्रकार से आपके जो हाथ है आराम से स्कूटी चला सकते हो। पीछे इसका लुक मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए पीछे से भी इस प्रकार से इसका लुक आएगा। तो बिल्कुल बहुत ही शानदार कंफर्टेबल ये ड्रेस होने वाली है। और दोस्तों कैसे बनेगी ड्रेस, चलो शुरू कर लेते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं कुछ नया। तो दोस्तों इस ड्रेस को बनाने के लिए आप देख सकते हो मैंने एक ये शॉल ले रखा है। ये देखिए आप देख सकते हो, जनरली ये जो शॉल होता है इसकी जो टोटल ये लंबाई होती है पौने दो या फिर दो मीटर के करीब होती है। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले आपको इस शॉल को इस प्रकार से आपको डबल फोल्ड करना है। ये जो इसके जो झालर लटक रहे हैं ना ये वाले, इन झालर को आपने नीचे की तरफ रखना है, ये देखिए। और इस ड्रेस को बनाने के लिए केवल आपको एक ही मेजरमेंट की ज़रूरत होगी, वो होगी लंबाई। तो दोस्तों इसकी जो लंबाई आपको तैयार रखनी है वो रखनी है इकतीस या फिर बत्तीस इंच आप रख सकते हो, वैसे आप तीस भी रख सकते हो। तीस, इकतीस, बत्तीस के करीब जो लंबाई होती है बिल्कुल सफिशिएंट होती है। तो आपको लंबाई का नाप लेना है यहाँ से। आप देख लो मैंने इसको किस प्रकार से बिछा रखा है, ये किनारी वाले हिस्से मेरी तरफ है और ये जो बंद वाला भाग है ऊपर है। तो इस जगह से लंबाई का नाप लेंगे। तो इसकी दोस्तों लंबाई जो रखनी है वो रखनी है मैंने इकतीस इंच। ये देखिए ये इकतीस इंच पे मैंने लंबाई रखी इसकी और सीधा इसको मैंने कट कर दिया। अगर ज़्यादा लंबा रखोगे तो वो उस ड्रेस का लुक नहीं आएगा। तीस, इकतीस, बत्तीस ये लंबाई सफिशिएंट रहती है। अब ये जो मैंने निशान लगाया दोस्तों, इस निशान पे आपको क्या करना है, इसकी कटिंग कर लेनी है। तो दोस्तों कटिंग करने के बाद अब ये जो कपड़ा इसको रखते हैं साइड में, इस कपड़े को हम बाद में यूज़ करेंगे। अब आपको क्या करना है, अब ये यहाँ से क्या जो बंद भाग था यहाँ से डबल हो चुका है। अब आपको यहाँ पे एक काम करना है, अब इसको हमने दोबारा से बंद करना है। अब अगर आप इसमें सीधी ऐसे सिलाई लगा दोगे इस प्रकार से तो क्या होगा कि धागे निकलेंगे। तो आपको यहाँ पे इस तरीके से बंद करना है कि बिल्कुल गुम सिलाई लग जाए। तो गुम सिलाई लगाने के लिए आपको क्या करना है, ये देखिए एक पल्ले को उठाएं इस तरह से, ठीक है। इसको थोड़ा सा नीचे सरका लें, ये देखिए यहाँ से लगभग आपको एक इंच नीचे सरकाना है, ठीक है। और इस वाले कपड़े को, जो नीचे वाले कपड़े को उठाकर इसके ऊपर आपको इसे इस प्रकार से गुम सिलाई लगानी है। इससे क्या है कि सिलाई आपकी एकदम गुम तरीके से लग जाएगी और कोई धागा भी नज़र नहीं आएगा। तो सबसे पहले इस सिलाई को लगाते हैं, उसके बाद आगे का जो काम है मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए इस कपड़े को नीचे से लगा लिया मैंने और उस कपड़े को जो नीचे वाले को थोड़ा सा बढ़ाते हुए इसके ऊपर ऐसे आपने फोल्ड करना है और यहाँ पर आपको लगानी है सिलाई। तो दोस्तों ये देखिए इस सिलाई को मैंने लगा लिया है। सिलाई को लगाने के बाद दोबारा इसे मैंने उसी प्रकार से बिछा लिया है जैसे ये शॉल था। बस जो चेंजेस था, चेंजेस ये था कि ये पहले कपड़ा यहाँ तक पूरा कंप्लीट था, यहाँ से ये बंद था, लेकिन लंबाई हमने कम करी, इस वजह से दोबारा यहाँ पर मैंने सिलाई लगा के इसे गुम तरीके से सिलाई को लगा लिया है। अब दोस्तों इतना काम करने के बाद इसमें सिर्फ आपको एक कटिंग और करनी है और कटिंग करने के बाद फिर आपको आगे का प्रोसीजर मैं बताता हूँ कैसे इसको हमने सीलना है। तो वो कटिंग आपको क्या करनी है ये देखिए, आपको इस जगह से एक निशान लगाना है आठ इंच पर। ये देखिए ये आठ इंच पे एक निशान लगाना है और एक निशान आपको इधर से लगाना है आठ इंच पर। ये आठ इंच की आपको दूरी रखनी है। और इसी प्रकार से इंची टेप को बिल्कुल राउंड में घुमाते हुए ये देखिए आठ इंच, कुल मिला के आठ इंच की दूरी पर आपको एक ये सर्कल बनाना है बिल्कुल राउंड में, ये देखिए। और इस सर्कल को थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं, देखें। अब ये जो आठ इंच का सर्कल है दोस्तों, इस सर्कल पे आपको करनी है कटिंग। ये देखें किस तरह से ये मैंने कटिंग कर ली है। अब इतनी कटिंग करने के बाद इसको रखते हैं साइड में। अब जो हमारा बचा हुआ कपड़ा था ना ये वाला दोस्तों, अब इस कपड़े में से आपको लेनी है उरेब पट्टी। ये देखिए इस कपड़े में से उरेब पट्टी काटेंगे। दोस्तों इस उरेब पट्टी की जो आपको चौड़ाई रखनी है कम से कम दो इंच रखनी है। ये देखिए जैसे ये थोड़ी सी ज़्यादा है तो इसको भी आप दो इंच की पट्टी काट लें। तो बिल्कुल बराबर दो इंच की आपको दो उरेब पट्टी काटनी है। उनको काटने के बाद आपको बिल्कुल सेंटर में इसे इस प्रकार से जोड़ लेना है, क्योंकि ये उरेब पट्टी को हमने कहाँ पर लगाना है, हमने इस उरेब पट्टी को लगाना है इस जगह पर जो हमने कटिंग करी है। ये देखिए इस प्रकार से आपको इसका जो है कुछ लुक नज़र आएगा। इसको मैं थोड़ा खोल के दिखा देता हूँ आपको। तो पहले इस पट्टी को मैं जोड़ लेता हूँ और फिर इसको कैसे लगाना मैं आपको बताऊंगा। तो दोस्तों ये देखिए इस उरेब पट्टी में मैंने जॉइंट लगा दिया है। अब जॉइंट लगाने के बाद आपको इस उरेब पट्टी को कैसे लगाना है, ये देखिए ये जो मैंने आठ इंच की जो गोलाई काटी थी, आपको एक छोर से जो है सिलाई की शुरुआत करनी है कैसे। ये देखिए उरेब पट्टी को आपने इस प्रकार से पकड़ना है, आगे वाला हिस्सा ना इसको पहले थोड़ा सा अंदर फोल्ड कर लें इस तरह से, और उसके बाद इसे डबल कर लो। डबल करने के बाद आपको इस उरेब पट्टी को यहाँ पर रखना है। ये जो आपको किनारी दिख रही है ना, यहाँ से किनारी से आधा इंच की दूरी से आपको जो है इस सिलाई को स्टार्ट करना है इस प्रकार से।
और इसे लाते हुए आपने इस प्रकार से यहाँ पर जब आप ख़त्म करोगे ना इस जगह पर, तो यहाँ से भी जैसे उरे पट्टी बड़ी है तो पहले थोड़ा इसको कट कर लेते हैं और यहाँ पर भी आपने इसे इसी प्रकार से फोल्ड करना है और यहाँ से भी आधा इंच का गैप आपको देना है। तो ये कैसे लगेगा, आइए चलते हैं मशीन पर। तो दोस्तों ये देखिए आगे से उरे पट्टी को पहले ऐसे फोल्ड करा, उसके बाद इसे ऐसे फोल्ड करना है आपने और यहाँ से आपको आधा इंच की दूरी से सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। तो फ्रेंड्स ये जो मैंने सिलाई लगाई है, अब इस सिलाई को लगाने के बाद आपको जो आगे का काम करना है वो क्या करना है, ये देखिए। अब ये जो उरे पट्टी है इसे आपने अंदर की तरफ ऐसे फोल्ड कर लेना है, ये देखिए, और यहाँ पर आपको लगानी है एक सिलाई। तो दोस्तों ये देखिए इसमें जो राउंड चक्कर था आठ इंच का, उसमें मैंने उरे पट्टी लगा ली है, आप देख सकते हो। उरे पट्टी लगाने के बाद अब ये देखिए एक साइड की सिलाई आपको लगानी, कैसे लगानी है ये देखिए, इसको यूँ रखेंगे और ये देखिए आपको यहाँ से, ठीक है, नीचे से सिलाई की स्टार्टिंग करनी है इस जगह से। यहाँ से सिलाई स्टार्ट करेंगे, आधा इंच का मार्जिन लेते हुए आएंगे और इस सिलाई को केवल आपने कहाँ तक लगाना है, इस सिलाई को बिल्कुल बाहर नहीं निकालना, इस सिलाई को केवल आपने यहीं तक लगाना है जो उरे पट्टी हमारी लग रही है, बस यहीं तक इस सिलाई को पक्का कर देंगे। और ये सिलाई लगाने के बाद मैं इसका जो लुक आएगा कैसा आएगा वो आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए साइड की जो सिलाई थी इसको मैंने ऐसे लगा लिया है। अब इसको मैं आपको सीधा करके दिखाता हूँ, ये देखें। तो फ्रेंड्स सीधा करने के बाद इसका जो लुक है कुछ इस प्रकार से आपको नज़र आएगा। अब इसमें सिर्फ एक काम रह गया, वो क्या रह गया है, अब ये जो हमने स्पेस छोड़ा था ना दोस्तों, ये वाला स्पेस आगे का, अब इस स्पेस के अंदर आपको क्या करना है, आपको लगानी है डोरी। डोरी आप किसी भी कलर की लगा सकते हो क्योंकि ये प्लेन है बिल्कुल शॉल, तो इसमें मैं अच्छा लुक देने के लिए मैंने एक ब्लैक कलर की ये डोरी बनाई है। इस डोरी को हमने आर पार करना है इस जगह से। ये देखिए आपको लेनी है एक सेफ्टी पिन, सेफ्टी पिन की मदद से आप इसमें देखिए इस जगह से इसको डालेंगे और दूसरे छोर से जो है आपकी डोरी निकल कर आ जाएगी। और डोरी लगाने के बाद उसके आगे आप इसमें दोस्तों अपनी चॉइस के कुछ लटकन, फुंदड़े कुछ भी आप लगा सकते हो। तो वो सब कुछ करने के बाद इसको मैं आपको डमी को पहना के दिखाता हूँ कि कैसा इसका लुक आएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो इस ड्रेस को डमी पे मैंने पहना दिया है। अब सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूँ कि ये जो गले का सीन क्या है। दोस्तों ये जो डोरी मैंने लगाई है, डोरी को आप इस प्रकार से खींच के ना, ये देखिए अपनी सुविधा के अनुसार जितना भी आप चाहें गले में इसको कस कर आगे जो डोरी की नोट्स होती हैं आप अपनी सुविधा के अनुसार जैसे भी बांधना चाहो, ये देखिए जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ मैं रफली बांध कर, तो आप इसे इस प्रकार से बांध सकते हो। और दूसरी बात यह भी है दोस्तों, इसका जो गले का जो है, आप गले को इधर की जगह उधर भी रख सकते हो, इसमें कोई बड़ी इशू वाली बात नहीं है। और ये देखिए बहुत ही कंफर्टेबल ये ड्रेस है, आराम से। इसका पीछे से भी आप लुक देख सकते हो। तो जैसे शॉल ओढ़ा जाता है उसी प्रकार से इसको ओढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, परमानेंट आपके पास रहेगी। और गले को आप अपने सुविधा के अनुसार एडजस्ट कर सकते हो। ये देखिए जहाँ पर भी इसे बांधना चाहो बांध सकते हो और कितनी आसानी से ये ड्रेस बन भी जाती है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको कुछ नया सिखाने की कोशिश की है। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.